एक वीडियो आपने देखा होगा अनीता जी का, अनीता जी उसमें बहुत कुछ कहते हुए बताते हुए नज़र आई हैं। तो अब आया है कल बसंती जी का भी, और वो भी बहुत सारी चीज़ें बता रही हैं, बहुत सारे खुलासे बता रही हैं और बता रही हैं लड़ाई की असली वजह, किस बात को लेकर है लड़ाई, क्या लड़ाई का कारण है, आइए जानते हैं। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाए। बसंती जी व्लॉग लेकर आ गई हैं, जबकि उन्होंने एक दिन पहले का कोई व्लॉग नहीं डाला था, क्योंकि वो बता रही थी कि कोई उनके जो है करीब के कोई बीमार थे जिनकी वजह से वो वहाँ चली गई थी, तो व्लॉग नहीं आया था। तो फाइनली उन्होंने बैठ के बड़ी ही तफ्तीश के साथ सारी बातें बताई हैं कि उस दिन लड़ाई की जड़ क्या थी, क्योंकि अब अनीता जी ने वीडियो डाला है, उन्होंने बहुत सारे खुलासे बताए हैं। उन्होंने जो रीज़न बताया था लड़ाई झगड़े का, रीज़न तो वही था, लेकिन उन्होंने अपने नज़रिए से बताया था और बसंती जी अपने नज़रिए से बता रही हैं। तो हमने पहले नज़रिया सुना सुना था अनीता जी का, अब जानते हैं बसंती जी का नज़रिया क्या है। तो बसंती जी बताती हैं कि ये बात सही है कि वीडियो जो है वो गोल्डी बना रही थी। तो हुआ कुछ ये था कि ये लोग सारे के सारे बाबूजी के पास बैठकर बातें कर रहे थे और बातें कर रहे थे, जब तक वो अपनी बातें कर रहे थे तो हमें फ़र्क नहीं पड़ रहा था। लेकिन जब इन्होंने ये बाबूजी से पूछना शुरू करा कि ये फ्रीज़ कहाँ से आया, ये कूलर पंखा कहाँ से आया, ये सामान कहाँ से आया, तो अब आप एक बताइए, जब वो हमारे बारे में बात करेंगे तो गोल्डी ने वीडियो बनानी शुरू कर दी, क्योंकि वो बाबूजी को ही बाद में दिखाना चाहते थे ये कहकर कि भाई बाबूजी उनको बता रहे थे, तो इस वजह से, क्योंकि बाबूजी ने एक बार कह दिया होगा कि हम नहीं बताते, तो इस वजह से अब उस पर भी लोग कई बार एलिगेशंस लगा रहे हैं, ये तो बाबूजी को भी नहीं छोड़ रही है। भाई देखो बाबूजी हैं बुजुर्ग, हो सकता है वो बहुत सारी बातें भूल जाते हों, इसकी वजह से बना रहे हों। और उसके बावजूद भी अगर बसंती इतना परेशान करती है, बसंती इतनी ख़राब है, फिर भी बाबूजी ज़बरदस्ती क्यों बसंती के पास रह रहे हैं, क्यों उस गरीब के पास रह रहे हैं जिसके पास खुद खाने पीने के लिए कुछ नहीं है, जहाँ अच्छे अच्छे पकवान बन रहे हैं, अच्छी अच्छी चीज़ें बन रही हैं, अच्छी अच्छी रेसिपी बनती है, अच्छा खासा खा रहे हैं, अच्छे खासे बच्चे पढ़ रहे हैं, अच्छा खासा घर है, एसी है, आराम है, तो फिर बाबूजी उन बड़े बेटे के पास क्यों नहीं चले जाते? कोई तो बात होगी, सोच कर देखो भाई। तो मुद्दे पर आते हैं। तो वहाँ पर गोल्डी वीडियो बना रही थी कि बाबूजी को हम बाद में दिखाएंगे, तो वो अंजलि ने ऊपर से देखा और ऊपर से देखकर वो फट से नीचे आई और ये कहा कि तू वीडियो बना रही है, दिखा क्या बना रही है, और गोल्डी के हाथ से झटके से फ़ोन छीन लिया। जब फ़ोन झटके से छीन लिया तो उन्होंने देखा कि हाँ वो रिकॉर्ड कर रही थी। बसंती जी इस चीज़ को डिनाई नहीं कर रही है कि गोल्डी वीडियो नहीं बना रही थी, जबकि अनीता जी ने इस बात को कहा है कि वो मना करी थी, हम तो वीडियो नहीं बना रहे थे। जबकि बसंती जी ने रीज़न बताया है कि हाँ हम वीडियो बना रहे थे, जब तक वो लोग अपनी बात कर रहे थे हमें उससे कोई मतलब नहीं था, वो कुछ भी बातें करें। लेकिन जब वो हमारे से रिलेटेड बातें कर रहे थे, जब हम उनसे नहीं पूछते कि आपके पास क्या चीज़ है, कैसी आई है, कहाँ से आई है, क्या खा रहे हो, क्या ओढ़ रहे हो, क्या पहन रहे हो, तो भाई हमारी चीज़ों पर क्यों नज़र रखी जा रही है, ये भी तो सही बात है ना। अब उनको वो सब्सक्राइबर दें या वो खुद कमाएँ या किसी ने गिफ्ट किए हैं, उससे इनको क्या फ़र्क पड़ता है यार।
आप अपनी लाइफ में खुश रहो ना, आप तो अच्छा खासा रन कर रहे हो, अपने चैनल चला रहे हो, शो भी कर कर आए हो, नाम नाम भी अपना कमा लिया है, तो फिर क्यों किसी को परेशान करना। आप अपनी लाइफ जियो, वो अपनी लाइफ जिए। अच्छा भाई, इन्होंने कहा है कि प्रॉपर्टी के ऊपर लड़ाई हो रही है, लड़ाई जो है वो प्रॉपर्टी के नहीं है, ये तो उन हमें मारने आए थे और ये वीडियो के ऊपर लड़ाई हुई थी। लेकिन बसंती जी ने बताया कि ये प्रॉपर्टी के ऊपर ही लड़ाई हो रही है। जो बंटवारा हुआ था उस बंटवारे को अब ये लोग एक्सेप्ट नहीं करें जिस तरह से बंटवारा हुआ था। जब गोल्डी के हाथ से मोबाइल छीन लिया गया तो वो देखो छोटी सी मासूम सी बच्ची है, मैं बताऊँ आपको सीरियसली, वो कोई इतनी ज़्यादा चंट चालाक नहीं है और ना ही इतनी तेज़ तरार है कि वो जो है डट के खड़ी रहेगी। गोलू घर पर था नहीं कि वहाँ पर जेठ जिठानी जी और उनकी फैमिली बैठकर बात कर रही थी, तो बसंती जी भी वहाँ से अलग थी, लेकिन गोल्डी वहाँ पर शूट कर रही थी। जब उससे मोबाइल छीन लिया गया तो फिर उन्होंने डांटा फटकारा और हाथ उठाने की कोशिश भी की, वो ये बता रही हैं। हालांकि वो इस चीज़ के लिए दावा नहीं कर रही हैं, जो कि ये भी कहा गया था, एफ I R में भी लिखवाया गया था कि हमारे जो है कपड़े फाड़ कर हमें मारा पीटा गया। इस बात की वो यहाँ पर नहीं कह रही हैं, लोग उस चीज़ के लिए भी एलिगेशंस लगा रहे हैं कि तुमने फिर इस तरह की एफ I R क्यों की। उसको भी मैं बताऊंगी, पॉडकास्ट को ध्यान से सुनिएगा, उसका भी रीज़न मैं बताऊंगी। तो वो वही बोल रही थी कि आप लोग अपने बारे में कुछ भी बातें करो, हमें उससे कोई मतलब नहीं है, ना ही हमें आपका वीडियो बनाने का शौक है, क्योंकि आप कुछ भी रिकॉर्ड करो, कुछ भी शूट करो, कुछ भी अपलोड करो, हमें उससे कोई मतलब नहीं है। लेकिन आप लोग हमारे बारे में बात मत करो, हमें कौन क्या दे रहा है, हम कैसे रह रहे हैं, हमारे घर में क्या सामान आया है, इससे आपको भी कोई मतलब नहीं होना चाहिए। तो क्यों पूछ रहे हो आप लोग भाई बाबूजी से? इसलिए बाबूजी को याद नहीं रहता, बाबूजी मना कर देते हैं बाद में, तो इसलिए हम रिकॉर्ड करा रहे थे जिससे कि बाबूजी को दिखा सके कि देखो ये लोग तुमसे पूछ रहे थे और आपने ये बता दिया सारी बात। लोग उस पर भी गलत इल्ज़ाम लगा रहे हैं, ये नहीं देख रहे कि बाबूजी बुजुर्ग हैं, हो सकता है बाबूजी भूल जाते हैं, हो सकता है वो क्या दिखाना चाह रहे हैं, हो सकता है भाई कुछ भी बात होगी। डेफिनेटली मैं इस चीज़ के लिए नहीं कह रही हूँ कि यहाँ बसंती हंड्रेड परसेंट सही है या फिर वो बाबूजी को पूछना चाह रही है तो वो इस बात वजह से पूछना चाह रही है क्योंकि बाबूजी को याद नहीं रहता, हो सकता है कोई और रीज़न भी हो, लेकिन लड़ाई झगड़े का रीज़न तो नहीं था बाबूजी से, क्योंकि अगर लड़ाई झगड़े का रीज़न होता तो बाबूजी खुद सामने से बताते, क्योंकि बाबूजी इतने कमज़ोर भी नहीं है जो किसी से भी डरेंगे। जब उनसे किसी भी चीज़ के लिए पूछा जाए, अगर उन्होंने हाँ बोलना होगा तो वो हाँ बोलेंगे और ना बोलना होगा तो वो ना बोले भी हैं। वहीं वो बताती हैं कि ये जेठ जी की तरह से रहते ही नहीं है। घर में जब जॉइंट फैमिली में वहाँ पे ससुर होते हैं, जेठ होते हैं, तो वो जैसे खांस के आए ये साइड में हट जाएँ तो मैं अपना ही रास्ता खुद से बदल लेती हूँ। जेठ जी की तरह से ये लोग रहते ही नहीं है, मुझे ही अपना रास्ता बदलना होता है। और ना ही उनका इस तरह से कोई भी, मैंने गाँव में ऐसा कोई जेठ नहीं देखा जैसे ये है कि मारने पीटने की बातें करते हैं, डांटने फटकारने की बातें करते हैं। कौन अपने भाई की छोटी बहू को ऐसे मारने पीटने की या डांटने फटकारने की बातें करता है। वहीं वो बता रही है कि हम हमेशा बाबूजी को सारी बात बताकर चलते हैं, कोई भी चीज़ कहीं से भी आती है, एक सुई के बराबर भी कोई चीज़ आती है ना, तो ऐसा नहीं होता कि हम बाबूजी के साथ जिक्र ना करें या उनको ना बताएं, और बिना बताए बिना दिखाए हम अंदर लेकर भी नहीं जाते हैं। तो हर चीज़ हम बाबूजी को बताते हैं और यही वजह थी कि बाबूजी जब उनसे बता रहे थे तो बस हम इसलिए रिकॉर्ड करवा रहे थे, लेकिन उस चीज़ पे भी हमें जो है डांटने फटकारने मारने तक की नौबत, हाथ उठा रहे थे, चिटकन चिटकन वो अपनी लैंग्वेज में क्या बोल रही थी वो मुझे समझ में नहीं आया। अगर किसी को भी उसका मीनिंग पता हो तो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट में कि चटकन चटकन जो बोल रही थी उसका क्या मतलब है, क्योंकि मैं जो समझ पा रही हूँ मुझे यही था कि शायद हाथ उठाने की कोशिश की गई थी। कहती हैं कि जब इनको इतना सामान आता है, इतना सामान खरीदते हैं, तो क्या ये बाबूजी को बताते हैं या बाबूजी पूछते हैं कि लाओ मुझे भी दिखाओ, नहीं दिखाओ, तो तुम हमारे बारे में ये सामान और इनके बारे में बाबूजी से क्यों पूछते हो। वहीं पर भी वो ये भी बताती हैं कि ये सारे लोग मुझे मारने के लिए आए थे और वहीं पर बिहारी माँ का भी नाम उन्होंने लिया कि बिहारी माँ भी वहाँ पर थी। इसका मतलब उनके पास गवाह भी हैं इस चीज़ के लिए कि ये लोग इनको मारने के लिए वहाँ पर आए थे। हाथ दिखा रही है ना जैसे वो चटकन चटकन, इसका मतलब वो ये बताने की कोशिश कर रही है कि इस तरह से हाथ चाटा दिखा दिखा कर वो कह रहे थे और गालियाँ गलोच भी कर रहे थे। भाई क्या ज़रूरत है, भाई की बहू है और बेवा है, इस तरह से हाथ उठाना या गाली गलोच करना क्या घर के किसी भी आदमी को, मर्द को शोभा देता है क्या? मारूंगा, घर से निकालूंगा, ये सब भी धमकी दी जा रही थी। तो वही वो आगे बताती है कि ये सारी जब बातें हो गई तो गोलू भी नहीं था, तो हमने गोलू को बताया कि ऐसे ये लोग आए थे, तुम्हारे ताऊजी और ये सब हमें बड़े पापा मारने के लिए आए थे, गोल्डी से मोबाइल छीन लिया था, गोल्डी को धमकाया था, हमें धमकाया था, घर से बाहर निकालने की धमकी दे रहे हैं, मारने पीटने के लिए कह रहे हैं। यही सारी बातें हमने अपने भाई लोगों को बताई थी। अब आप एक बात बताओ, हम अब अगर अपने भाई से नहीं बताएंगे तो फिर हमारे सर पर कौन है बात करने के लिए, कौन है पूछने के लिए? अगर ये जेठ होकर ऐसा हमारे साथ कर सकते हैं, आज हाथ उठाने की बात कर रहे हैं, कल को हाथ उठाएंगे भी, तो क्या कोई भी नहीं डरेगा क्या इस चीज़ के लिए? क्या वो अपने लिए बचाव के लिए कुछ भी नहीं करेगा? और अगर ऐसे पे भी एक बहन अपने भाई से उम्मीद नहीं करेगी तो फिर किससे उम्मीद करेगी? वही उन्होंने ये बताया कि ये सारी चीज़ें इसलिए होती है कि जैसे हमने बाबूजी को बीमारी में उठाना बिठाना, नहलाना धुलाना, खाना पीना ये सब कुछ कर दिया और वही हम शूट करते हैं, वो दिखाते हैं, इसकी वजह से इनको सबसे ज़्यादा मेन प्रॉब्लम है। ये कहते हैं कि तुम ये सारी चीज़ें, ये सारे काम करती हो, सारे फ़र्ज़ निभाती हो और फिर उसको रिकॉर्ड करती हो, अपलोड करती हो और फिर लोग उसको देखते हैं और हमें गालियाँ देते हैं कि तुम लोग सारे चीज़ों में सक्षम हो, उसके बावजूद भी तुम अपने बाबूजी की देखभाल नहीं करते हो। तो भाई एक बात बताओ, किसी ने मना किया है कि बाबूजी के लिए कुछ नया काम करने के लिए, बाबूजी के लिए कूलर ए सी लगाने के लिए, कमरा बनवाने के लिए तुम्हारे पास पैसा है? तुम अपनी तरफ से कोशिश करो बाबूजी को जितना हो सके आराम देने के लिए। अगर बाबूजी रहना चाहते हैं बसंती के साथ, उनकी खुशी है तो रहने दो, खाना पीना वो दे रही है, मेहनत तो वो कर ही रही है ना। अब वो उनकी जो है जो भी कुछ काम है, जैसे वो टोटल बिस्तर पर रहते हैं, इतने ज़्यादा लाचार हैं, तो वो सारे ही काम करना, नहलाना धुलाने से लेके कपड़े धोना, सब खिलाना पिलाना, सब कुछ वो सारी चीज़ें वो कर रही है। तुम्हें जो लगता है सही काम वो तुम कर लो, उनके लिए किसने मना किया कि बाबूजी मना कर देंगे क्या, तुम मेरे लिए अच्छा काम मत करो, ये मेरे लिए बुरा काम मत करो। कहती है उन्होंने इसीलिए ये सारे काम तब भी किए थे जब मैं अपनी सास की सेवा करती थी और सारे काम करती थी, तो तब हमें ज़्यादा शूट करना और वीडियो रिकॉर्डिंग करना, वॉइस ओवर करना हमें नहीं आता था, प्रॉपर तरीके से वीडियो में आवाज़ आती नहीं थी। तो उन्होंने ये सब आवाज़ें जानबूझकर सुनाई थी, क्योंकि एक बात बताओ, अभी हम देख कर गए हैं कि ठीक है, लेकिन अगर उनको पॉटी शूशू आ रहा है और ऐसे में हम उनसे ये कह देते थे अम्मा जी से कि अगर कोई ऐसी परेशानी हो तो हमें बुला लेना या हमें बता देना, तो उसमें बुराई क्या है जिससे कि काम फैल जाता है, ये सारी चीज़ें हो जाती हैं, तो उसमें पहले ही बता देना इंसान को चाहिए था। तो वो अगर इस चीज़ के लिए उनसे कह रही है कि आपने ये सब गंदगी कर दी, आप मुझे पहले बुलवा लेते या बता देते, और वो ये बातें कह रही है, तो उस बात को रिकॉर्ड करके इन लोगों ने दिखाया और ये कहा कि ये तो अपने सास के साथ भी बदतमीजी से पेश आती थी और उनसे लड़ाई झगड़े करती थी और उनको गाली गलौज करती थी। तो इस बात का भी खुलासा किया, यानी कि ये जो पुरानी बातें थी इन बातों का भी उन्होंने खुलासा किया और ये बताया कि इन्होंने ये जानबूझकर मुझे गलत तरीके से इस तरह से प्रेजेंट किया। तो यही कहते हैं कि लोग वीडियो देखकर अगर आपको गाली देते हैं, गलत सलत बोलते हैं, उल्टा सीधा बोलते हैं या सीख देते हैं, उसमें मेरी क्या गलती है? मैं तो अपने फ़र्ज़ निभा रही हूँ ना, मेरा काम यही है डेली व्लॉगिंग का, जो मैं करती हूँ वो मैं दिखाती हूँ, तो जो काम मैं कर रही हूँ वही तो दिखाऊंगी ना। बाबूजी हैं, बाबूजी का कर रही हूँ तो ये तो बाबूजी का दिखा रही हूँ, अपना काम करती हूँ, खेत का काम करती हूँ तो वो दिखाती हूँ, तो उसमें मेरी क्या गलती है, उसमें मेरे लिए क्यों परेशानी खड़ी करी जा रही है? वो भी इस बात के लिए कह रहे हैं कि बाबूजी मेरी जिम्मेदारी है, इसलिए तो मैं भी कहीं नहीं जाती, वरना मैं भी कहीं पर भी जा सकती थी और अभी भी कहीं पर भी जाती हैं। तो उन्होंने एक बात और मेंशन की थी जो बताया था अपने एक व्लॉग में कि मैं अगर कहीं जाती हूँ तो मैं जो बराबर में जो चाची हैं उनको बोल कर जाती हूँ। और ये बात अनीता जी ने भी कही थी कि हमसे नहीं कहती। भाई अगर आप इस लायक होते और आपके टर्म्स अच्छे होते, आपस में आपके रिश्ते अच्छे होते, तो आपसे कहती हुई जाती हुई। तो ये तो देखो बराबर वाली चाची के घर से खाना आ जाता था तो आपको नहीं दिखाई दे रहा था कि वो अपने घर पे नहीं है, ये यहाँ पर है नहीं, तो बाबूजी को खाना टाइम से हम बना कर दे दें। इसमें भी बसंती की गलती है कि अगर वो जा रही है इमरजेंसी में कहीं पर भी, तीनों दोनों बच्चों के साथ, तीनों लोग यहाँ पर नहीं हैं, खाना बनाने वाली वो अकेली है, वही अगर देती है बाबूजी को खाना और वो मौजूद यहाँ पर नहीं है, तब आपसे उसकी गैर मौजूदगी में तो अपना फ़र्ज़ निभाया नहीं जाता। तो तुम सामने तो खैर क्या ही फ़र्ज़ निभाओगे। और उसके बाद फिर तुम एलिगेशंस लगाते हो कि ये जानबूझ के ये सारी चीज़ें दिखाती है रिकॉर्ड करके। भाई वो डेली Vlogger है, जो काम करेगी वही तो रिकॉर्ड करेगी। तुम भी तो बहुत कुछ रिकॉर्ड करते हो, दिखाते हो, हमने देखे हैं तुम्हारे पुराने व्लॉग्स भी। अपने कंटेंट के लिए ही तो आप जो है चाचा चाची का बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हो, उनको जो है प्यार से बात करने के लिए कह रहे हो, उनको केक खिलाने के लिए कह रहे हो। चाचा का बर्थडे सवेरे सवेरे, क्योंकि चाचा को ड्यूटी पे जाना होता है तो सवेरे सवेरे उनका बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हो, केक मंगाया जा रहा है। तो ये शुरुआत में तो तुमने अपना कंटेंट क्रिएट करने के लिए कहा था ना कि देखो हमारी फैमिली कितनी जॉइंट फैमिली है, हमारी कितनी अच्छी फैमिली है। जब तक तो इनका चैनल भी नहीं था तब तो उस बात का तुम भी फ़ायदा उठा रहे थे ना। और तुम्हें अगर ये कहे कि हमें दिखा दिखा के तुमने अपना चैनल ग्रो किया है, ये ये दिखा के कि देखो हम कितने साथ साथ हैं, ये सब दिखा के तुमने अपना चैनल ग्रो किया है, जब तक तो इन लोगों को ज़्यादा पता भी नहीं था। तुम लोगों ने इन लोगों का बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाया सब कुछ दिखाने में। तो तुम भी तो डेली Vlogger थे ना, तुम भी तो कंटेंट के लिए ही करते थे। तो ये भी वही कर रही है कि जो कर रही है उसको अपलोड कर रही है, शूट कर रही है, दिखा रही है। तो भाई अब तुम्हें ये जानते हुए भी कि डेली Vlogger का यही काम होता है, तो फिर इतनी मिर्ची क्यों लगती है? और जिस दौरान मैं अपने भाई से ये सारी बातें कर रही थी, अपने बेटे से ये सारी बातें कर रहे थे, उस दौरान इन्होंने हमारी रिकॉर्डिंग की, हमारी आवाज़ डाली उसमें ये बताने के लिए कि देखो ये बैठकर यहाँ पे क्या मिसकॉट कर रही है। तो क्या मेरे को इतना भी नहीं हक है कि मैं अपने अपनी प्रॉब्लम, अपनी परेशानियों को अपने भाई के साथ, अपने बेटे के साथ शेयर कर सकूँ, जबकि घर में हम सिर्फ माँ बेटी अकेले थे और तुम सारे लोग थे जो हम पर हावी हो रहे थे उस टाइम। इन्होंने गलत तरीके से रिकॉर्ड करके दिखाया है। वो बता रही है उस टाइम पर कि जब मैं अम्मा जी को ऐसे बोलती थी कि अम्मा जी पहले बता देते तो हम ये साफ़ सुथरा कर देते, जब लगा था तभी बता देते। तो ऐसी चीज़ों को इन्होंने जानबूझकर रिकॉर्ड करके मुझे गलत दिखाने के लिए सारी चीज़ें अपलोड की हैं। हमने तो तब कभी किसी चीज़ के लिए नहीं रोका। आज लोग मुझे जब कहते हैं, उस टाइम पर भी लोग मुझे कमेंट करते थे, आज भी तो मैं कर रही हूँ ना, अपनी मर्जी से ही तो कर रही हूँ मैं अपने ससुर की सारी चीज़ें, वरना इनकी तरह से मैं भी यहाँ से वहाँ, वहाँ से वहाँ घूमती फिरती जिम्मेदारी से फ्री होकर। तो वो यही बता रही हैं कि ये जो भी कुछ झगड़ा है ना, ये कोई वीडियो के लिए झगड़ा नहीं है, क्योंकि वीडियो वीडियो तो ये भी खेलते हैं और वीडियो हमारी तरफ से भी बनती है। जो झगड़ा है वो प्रॉपर्टी का झगड़ा है। प्रॉपर्टी जब दोनों में आधी आधी बट गई थी तो हम जहाँ पर जो भी सामान रख रहे थे, इनको अब उस सामान से भी प्रॉब्लम है। वहाँ से कहती हैं जब मकान बट गया था और हम बैठ के बीच में आंगन में गैस के चूल्हे पर खाना बनाते थे, तो कहती थी कि हमारे घर में झांका जा रहा है, ये करा जा रहा है, वो करा जा रहा है, हमारा घर काला कर देंगी, धुआं कर देगी, ये कर देगी। तो कहती है जब मेरी जगह ही वही थी, मुझे वही जगह दी गई थी, तो मैं खाना वहीं तो बनाती। अब आपको एक बात बताओ, क्या घर से बाहर निकल के खाना बनाती? हमने देखा जिस तरह से वो पुराने व्लॉग में बंटवारा कर रही थी, किचन तो इन्होंने ले ली थी और किचन बसंती जी के पास आज भी नहीं है। पता नहीं कौन से एक रूम में उन्होंने एक स्लैब व्लैब सब डाली हुई है जहाँ पर उन्होंने अब गैस चूल्हा वगैरह रखा हुआ है आंगन से हटा के। वो इसी बात की गुहार लगा रही है कि मैं माफ़ी मांग लूँगी, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, जब मैं छोटी हूँ कोई बात नहीं, मुझे माफ़ी मांगने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये जो बंटवारा है ये फिर से होना चाहिए, दस आदमियों के बीच में होना चाहिए। पंचायत की उन्होंने गुहार लगाई है कि पंचायत वापस से बिठानी चाहिए और पंचायत के सामने ही सारा फैसला होना चाहिए। वो ये भी कह रही है कि पंचायत अगर हमसे माफ़ी मांगने के लिए कहेगी तो हम माफ़ी भी मांगेंगे। अब हम घर वालों को बिठा के बंटवारा नहीं करवाएंगे, अब हम दस लोगों के सामने पंचायत के सामने बंटवारा करवाएंगे, जिससे कि लोगों को भी पता चले और जेन्युइन तरीके से बंटवारा हो सके, और फिर इनको भी ये ना लगे कि मेरा सामान यहाँ से वहाँ, वहाँ से वहाँ फेंकते फिर रहे हैं। तो बोल रही हैं इस चीज़ के लिए बिठाओ बिठाओ पंचायत को, हम पंचायत की बात मानने को तैयार हैं। तो जब वो इस चीज़ के लिए राज़ी हैं तो फिर मुझे नहीं लगता कि लाला जी को और अनीता जी को कोई भी प्रॉब्लम होनी चाहिए। बिठाओ पंचायत और पंचायत में ही जो फैसला है वो करवाया जाए, दस लोगों के बीच में करवाया जाए, जिससे कि कल को कोई भी बात हो तो वो दस लोग कहने के हकदार रहें। तो यही कह रही है कि पंचायत अगर ये फैसला कर देती है कि तुम्हें इतने हिस्से में रहना है, ये हिस्सा है तुम्हारा, तुम्हें सिर्फ इतने में ही रहना है, तो हम दूसरी तरफ जाएंगे भी नहीं, हम बस उतने हिस्से भर में रहेंगे और हम पंचायत की बात पूरी मानेंगे। तो फिर ये फैसला पंचायत में क्यों नहीं करवा लिया जाता? हम बस यही चाहते हैं कि पंचायत जो हमारा फैसला कर दे, ना हम अपने हिस्से में रहें, वो अपने हिस्से में खाएँ पिएँ, हम अपने हिस्से में खाएँ पिएँ, ना उनका से हमारा कोई लेना देना हो, ना हमसे उनका कोई लेना देना हो, ना वो हमारी शक्ल देखें, ना हम उनकी शक्ल देखें। तो दो दिन की मोहलत देती हुई भी नज़र आई है कि दो दिन की मोहलत दे रहे हैं कि आप लोग भी सब देखिएगा कि पंचायत में क्या फैसला हो रहा है, और हम ये सारी चीज़ें अब पंचायत के ऊपर छोड़ते हैं। तो ये पंचायत बुला लें और बिठा लें और वापस से फैसला करा लें और इस लड़ाई झगड़ा झगड़े को यहीं ख़त्म करें। देखा जाए तो एक तरीके से ये अपनी <clears throat> लड़ाई झगड़े को यहाँ पर ख़त्म करना चाहती हैं और इन चीज़ों को आगे नहीं बढ़ाना चाहती हैं। आपका क्या कहना है इस पर प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि क्या ओपिनियन है या क्या इनका होना चाहिए फैसला, वो भी मुझे प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा। कोई और नई अपडेट मिलती है तो आपके साथ डेफिनेटली शेयर करूँगी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।